गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग का चैप्टर आता है हिस्टोपैथोलॉजी में ट्रीमिंग। ट्रीमिंग क्या होता है, क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, ये हिस्टोपैथोलॉजी का एक चैप्टर है, इसके विषय में डिटेल समझेंगे। आइए बात करते हैं ट्रीमिंग। तो ये हमारा ये माइक्रोटोम है। माइक्रोटोम में देखिए ये जो आगे और लगा हुआ है इसको बोलते हैं ब्लॉक होल्डर। ये ब्लेड होल्डर है, उसमें ब्लेड फंसाया जाता है। और यहाँ पे आप देखेंगे मोड बने हुए हैं, sectioning मोड, कटिंग मोड, आगे पीछे किया जा सकता है, कितने माइक्रोन काटा जाता है, इससे सेट किया जाता है। मेन एम क्या होता है, हम लोग जो embedding करते हैं, जो ब्लॉक मेकिंग करते हैं, ब्लॉक मेकिंग के बाद क्या होता है कि जब ब्लॉक बनाते हैं उसके ऊपर जो वैक्स की एक्स्ट्रा लेयर चढ़ी होती है, जैसे हमारे ये वैक्स बना हुआ है, इसमें देखिए ऊपर वैक्स से एक्स्ट्रा लेयर चढ़ी होती है, तो अभी जब काटेंगे तो पहले वैक्स की परत आने लगेगी। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, ब्लॉक को हम लोग ये ब्लॉक होल्डर में फंसा देते हैं अच्छे से और ट्रीमिंग करते हैं। ट्रीमिंग मतलब छटाई, जैसे कि ब्लॉक में से एक्स्ट्रा वैक्स बाहर निकल जाए और हमारा मुख्य उद्देश्य होता है कि हमारा जो टिश्यू सेक्शन है बराबर से स्लाइड पे आने लगे। तो जब हम लोग ट्रिमिंग करके एक्स्ट्रा वैक्स बाहर निकाल देते हैं तो जो ब्लॉक में से जो टिश्यू दिख रहा है पूरी तरह से दिखने लगता है, तब हम लोग कटिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो कैसे करते हैं, ये जो ब्लेड है, पुराना ब्लेड होता है उससे हम लोग ट्रिमिंग करते हैं, ब्लेड होल्डर में लगा देते हैं और आठ से दस माइक्रॉन सेट कर देते हैं। उसके बाद मैनुअल और ऑटोमेटिक रूप से ये हमारे पास जो माइक्रोटोम है दोनों तरीके से किया जा सकता है। इसके बगल में देखिए सेटिंग मोड सेटिंग है और ये माइक्रोटोम का लॉक है। ये क्या करते हैं, लॉक खोलते हैं। लॉक खोलना बंद करना ज़रूरी है ब्लॉक लगाते समय, क्योंकि कभी-कभी उंगली कट जाती है। तो जब ब्लॉक सेट कर रहे हैं या ब्लेड हटा रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो आपको लॉक करना होता है। अब लॉक खोल दिया है। अब इसके बाद देखिए इसके हमें पैरेलल पे लाना है कि ब्लेड और ब्लॉक जो है आपस में समांतर पे हो, नहीं तो बहुत मोटा कट जाएगा, एक बार में ब्लॉक आपका ख़राब हो जाएगा। इसलिए कुछ पीछे कर लेते हैं, जैसे ये बटन से हमने देखा कुछ और पीछे कर लेते हैं, ब्लॉक और ब्लेड आपस में पैरेलल पे दिखे। उसके बाद ये रोटेटर है, रोटेटरी माइक्रोटोम, ऐसा हम लोग रोटेट करते हैं अप एंड डाउन। तो इससे क्या होगा, देखिए अभी हल्का टच कर रहा है, इसको थोड़ा सा और पीछे करने की ज़रूरत है, नहीं तो ब्लॉक बहुत मोटा कटेगा और हमारा टिश्यू ख़राब हो जाएगा। थोड़ा सा और पीछे कर लेते हैं। अब देखिए इसको आसानी से पैरेलल चलने लगा लगेगा। लॉक लॉक खोल दिया गया है, देखिए एक सेक्शन आ गया। अब धीरे धीरे इसको करके हम लोग ऐसे कटिंग करते हैं जित दस माइक्रोन पे, ताकि मोटा मोटा सेक्शन बाहर निकल जाए, जल्दी से जल्दी हम लोग टिश्यू तक पहुंच जाएं। क्योंकि अगर टिश्यू पे हम लोग तीन माइक्रोन चार माइक्रोन करेंगे तो बहुत ज़्यादा बार उसको रोटेट करना पड़ेगा। ये माइक्रोटोम हमारा जो है रोटेटरी भी है, ऑटोमेटिक भी है, इसमें हम लोग का ऑटोमेटिक बटन भी लगा हुआ है।
तो देखिए ये परत निकल रही है, पतली पतली लेयर निकल रही है। ये अभी हमने लग रहा है तीन माइक्रोन पे सेट किया है, इसको ट्रिमिंग कर देंगे दस माइक्रोन पे। अब देखिए अब मोटा मोटा सेक्शन निकलेगा, ये देखिए मोटा मोटा सेक्शन निकल रहा है। अब जल्दी जल्दी हम लोग टिश्यू तक पहुंच जाएंगे। तो अभी हमें काफ़ी समय लगेगा, कम से कम चालीस पैंतालीस बार पचास बार ट्रिम करना होगा ताकि हम लोग टिश्यू सेक्शन तक पहुंच सकें आसानी से। देखिए अब बढ़िया सेक्शन निकल रहा है, देख पा रहे होंगे आप। अगर हम लोग इसको चाहें तो ऑटोमेटिक मोड पर भी चला सकते हैं। ये ऊपर ऑटोमेटिक मोड बना हुआ है, इसको ऑटोमेटिक मोड दबाएंगे और ये जो इसके बाद स्टील कलर का, ये स्टील का है, चमक रहा होगा आपको, इसको हल्का सा मूव कर देंगे तो क्या होगा, ये अपने आप ऑटोमेटिक चलने लगेगा। ये देखिए बगल में लगा हुआ है स्टील वाला, ये इसे कर दिया, देखिए अपने आप ऑटोमेटिकली रूप से हम मोटा मोटा सेक्शन काट के जल्दी जल्दी नज़दीक पहुंचा देगा टिश्यू के। तो चालीस से पचास बार ट्रिमिंग हो जाने पे अच्छी की तरह से सेक्शन दिखने लगता है। उसके बाद हम इस ब्लॉक को क्या करते हैं, ठंडा करने के लिए रख देते हैं ताकि कटिंग हो जाए आसानी से। ठीक है, ये सब इतना किया धरा जो जाता है ब्लॉक बनाने के लिए, इसका सबका मुख्य उद्देश्य होता है कि हमारा जो ब्लॉक बन रहा है, जो मांस का टुकड़ा है, उसके अंदर वैक्स घुस जाए, जिससे कटिंग आसानी से हो जाए। अगर आपने tissue processing अच्छी नहीं की है तो आपको embedding भी ख़राब होगी और ट्रीमिंग ख़राब होगी, कटिंग भी ख़राब होगी। ये हमारा कट के बराबर बाहर चला है, सही हो गया है। देखिए आपको पूरी तरह ब्लॉक दिख रहा होगा। अब उसको ठंडा करेंगे और उसके बाद फिर से कटिंग करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों।